मिश्रा और आप देख रहे हैं विज्ञान_धारा। आज है सूर्य ग्रहण या सोलर इक्लिप्स। आज की तैयारी हम लोगों ने पूरी कर रखी है। दो टेलीस्कोप हैं, ये टेलीस्कोप रिफ्रैक्टर हैं जिसमें लेंस का यूज हुआ है, और ये है बॉल मिरर। एक बॉल पे हमने क्या शीशा यूज किया है, इसके द्वारा हम लोग सूरज को प्रोजेक्ट कर सकते हैं और उसकी परछाई से हम लोग सूर्य ग्रहण आराम से देख सकते हैं। उसके बाद है ये पिनहोल कैमरा। पिनहोल कैमरे में आप देख रहे होंगे कि इसमें पिन जैसा एक छेद है और इससे हम लोग ऐसे एक कागज़ पे सूरज को प्रोजेक्ट करते हैं, जो एक कागज़ पे उसकी इमेज बनती है या परछाई बनती है। उसके बाद है ये सोलर फिल्टर, इसकी सहायता से हम आराम से सूर्य ग्रहण को देख सकते हैं। और ये है ग्लोब, जिसको आप लोग को पता है, ये है ग्लोब। और अब एक ख़ास बात की नंगी आँखों से या बिना किसी प्रिकॉशन के सूर्य को ना देखेगा, क्योंकि आपकी आँखें ख़राब हो सकती हैं। तो अब तक बादल हैं, जैसे ही बादल हटेंगे हम लोग सूर्य ग्रहण को टेलीस्कोप की मदद से, पिनहोल कैमरे की मदद से, बॉल मिरर की मदद से देखेंगे। धन्यवाद। तो ये इससे हम लोग सन को इस पेज पे प्रोजेक्ट कर सकते हैं। जब भी सूरज दिखाई देगा तो उसकी एक इमेज बनेगी इसके थ्रू यहाँ पे। तो हम पेज के माध्यम से भी देख सकते हैं कि कैसे कैसे सूर्य ग्रहण हो रहा है। या आसान भाषा में अगर हम सीखना चाहें कि सूर्य ग्रहण क्या होता है तो ये ग्लोब है। ग्लोब मतलब हमारी पृथ्वी। अब उधर से क्या आ रही है? सूर्य की रोशनी। ये क्या है? पृथ्वी। जब पृथ्वी और सूर्य के बीच में अगर हम इस ढक्कन को मान लें चाँद, कि जब हम मतलब जब सूर्य और पृथ्वी के बीच ये चाँद आ जाता है तो इस चाँद की परछाई पड़ेगी, जिसकी वजह से क्या आएगा, सूर्य की रोशनी पृथ्वी तक आ नहीं पाएगी। आसान भाषा में इसी को हम क्या बोल देते हैं, सूर्य ग्रहण। बेसिक यही है। तो ये था आपका सूर्य ग्रहण। और अब ये आप लोग देखिए कि पिनहोल कैमरा कैसे काम करता है। ये अगर आपको दिखाई दे रहा होगा, ये एक छोटा सा छेद बना हुआ है पिन, इसी के नाम से क्या हुआ है, पिनहोल कैमरा। इसको भी हम लोग सूर्य से प्रोजेक्ट करते हैं ऐसे पेज पे, तो एक सूर्य का इमेज बन जाता है और हमको साफ-साफ दिखाई देता है कि वहाँ पे यह सूर्य ग्रहण कैसे हो रहा है। तो ये पूरी तैयारी है सूर्य ग्रहण देखने की, लेकिन बादल हैं और बादल की वजह से लगता है आज हम लोग सूर्य ग्रहण नहीं देख पाएंगे, लेकिन हम लोग इंतज़ार करेंगे क्योंकि हम लोग तैयार हैं और बिल्कुल तैयार हैं। धन्यवाद।